ट्रैफिक नियमों में लोगों को आगा करने के लिए गोरफपूर विश्विद्याले के राष्टे सेवा योजना इवम यातायात विभाग के समय के तत्वावदान में एक जागरुकता रैली निकाली गई जो गोल गरिसित काली मंदेश से शुरू हो कर जेतना ती रहे पर कर संपन हुई इस दोरान राष्टे सेवा योजना के समय सेमकों इवम ट्रैफिक पुलिस ने लोगों को यातायात के नियमों के परती जागरुक किया तत्था उन्हें पंपलेट लेकर ट्रैफिक नियमों के पालन करने के लिए कहा जागरुकता रैली में सेमकों ने जीव से बात करते हुए राष्टे सेवा योजना के समय सेमकों इस पी ट्रैफिक आधित परकाश्वर्माने कहा अब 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 लेके छोड़ेंगे अब अब तब पहिनो गया सेट जी मर जाओगे तब अब आनो भाई इनको पहनाईए चलो जो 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 है जो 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 जाओ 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 मिलामेट साओ में बच्शा-ध्य। जीवन बचाना है एक हमेट लोगों को सेफटी रहेगी बहुत लोग यहां गिरते हैं फिर हेलमेट रहेगा तुस्से बहुत सेफ रहेंगे आपने सुरच्छा के लिए जनता को सुरच्छा के लिए सबसे बड़ी बात है कि जीवन की सुरच्छा रहेंगे हमारे साथ सब की सुरच्छा अपनी तो सुरच्छा खुद रहेगी और हमारा लाइफ जो हमारा 20 साल रहता है वो इससे बढ़ के भी 40 साल पचास साल इससे रहता है ऐसे हमारे जीवन में बहुत सारी अच्छाईयां भी होती है इसलिए हेलमेट लगाना बहुत ज़रूरी है सबसे पहले तो मैं NSS के जो विभीन विद्यालें से NSS के बच्चे आये हुए है मैं इनको धन्यवाद दूँगा कि इतनी धूप में आकर इन्होंने यातायत पुलिस की मुहिम में अपना सहयोग प्रदान किया है ये बच्चे बहुत समाज़दार हैं और इनमें दिल में सेवा की भावना है अनिता कोई धूप में आकर इतना नहीं करता तो मैं सभी बच्चों को धन्यवाद देता हूँ कि इन्होंने धूप में आकर इतनी कड़ी धूप में आकर यातायत किर्पृति अपनी जो जागरुकता है उसको व्यक्त किया है और ये सभी बच्चे लोगों में याताय जागरुकता को प्रिचारित करने के लिए पंप्लेट बात रहे हैं और हेलमेट पहनने के लिए उनसे अन्रोध करने हैं कि आपने अभी नारा सुना हेलमेट लगाना है जीवन बचाना है तो ये बच्चे हैं और ये कल के भविस्य हैं ये भी हेलमेट लगाएंगे और दूसरों को लगाने के लिए प्रोशाइद करेंगे